Good afternoon everyone. तो आज हम बात करेंगे what is rehabilitation and resettlement. Rehabilitation and resettlement दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं और ये दोनों होते क्या हैं। तो सबसे पहले अगर हम Rehabilitation की बात करें तो इसका मतलब होता है restoration to the former state, यानी कि जो चीज़ पहले जैसी थी उसको वैसा ही बनाना है। इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल हम लेते हैं। कई बार क्या होता है कि किसी क्षेत्र में, किसी एरिया में सूखा पड़ जाता है, लेकिन वो हमेशा के लिए सूखा नहीं पड़ा था। वहाँ वहाँ पहले फर्टिलिटी थी, वहाँ पहले अच्छे से बारिश भी होती थी, लेकिन अब वहाँ सूखा पड़ गया है। तो हमारी कोशिश यही रहेगी कि उस चीज़ को फिर से वैसा बनाया जाए, यानी कि उसे फिर से फर्टाइल किया जाए, फिर से वहाँ अच्छे से बारिश हो। तो इस प्रोसेस को हम कहेंगे Rehabilitation. और भी एक एग्जाम्पल लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल जम्मू माइग्रेंट्स जो थे, या फिर हम कह सकते हैं कि जो कश्मीरी पंडित थे, कश्मीरी पंडित जब जम्मू एंड कश्मीर से भारत के दूसरे राज्यों में गए तो उनकी Resettlement हुई, यानी कि वो नए एरिया में गए तो उन्हें हम कहेंगे Resettlement Jammu migrants and Kashmiri Pandits की हुई। लेकिन जब हम उन्हें वापस जम्मू एंड कश्मीर में भेज देंगे, उनके घर उन्हें वापस भेज देंगे, तो उस चीज़ को हम कहेंगे Rehabilitation. तो Rehabilitation और Resettlement में यही फ़र्क है कि Rehabilitation में हम रीस्टोर करने की कोशिश करते हैं, जो चीज़ पहले से थी उसे वैसा ही बनाना है। और Resettlement में हम क्या करते हैं कि जैसे जो लोग डिस्प्लेस हो जाते हैं, जैसे जम्मू माइग्रेंट्स हो गए या फिर आपके, अ, कश्मीरी पंडित हो गए, जब वो दूसरे राज्यों में गए भारत के या फिर भारत से बाहर गए तो उनकी Resettlement हुई, यानी कि वो नए एरियाज़ में गए। तो यही फ़र्क है Rehabilitation एंड Resettlement में। आगे चलते हैं। Rehabilitation में एक और छोटा सा एग्जाम्पल हम देखते हैं, that is land rehabilitation. Land rehabilitation is a process of restoration to bring an area of land back to its natural state after it has been damaged or degraded, making it safe for wildlife and flora as well as humans. आप सभी को पता है कि हम डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स चलाते हैं, बहुत सारी चीज़ें हम करते हैं, ठीक है, लेकिन जब हमारा प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाता है तो हमारा दायित्व बनता है कि उसे फिर से वैसे ही रिस्टोर कर दिया जाए, ताकि जो वाइल्ड लाइफ है उसको नुकसान ना हो, जो फ्लोरा है उसको नुकसान ना हो, और जो लोग वहाँ आसपास रहने वाले हैं उनको कोई नुकसान ना हो। तो लैंड Rehabilitation में भी क्या होता है कि लैंड जैसे पहले था वैसा ही उसको बना दो, कुछ हद तक उसे वैसा बना दो, यानी कि उसकी रिस्टोरेशन कर दो। Land rehabilitation is often carried out in response to a man-made agriculture or industrial degradation of land. Agriculture की वजह से, इंडस्ट्रीज लगाने की वजह से जो लैंड का डिग्रेडेशन हो जाता है, लैंड जो बेकार हो जाता है, उसे फिर से रिस्टोर करना, उसे फिर से अच्छा बनाना। अब हमें समझना होगा कि इंटरनल डिस्प्लेसमेंट क्या होती है। Internal displacement describes the situation of people who have been forced to leave their homes but have not left their country. Internal displacement यानी कि हम भारत का एग्जाम्पल ले सकते हैं। भारत में जैसे कश्मीरी पंडित हैं तो उनका क्या हुआ है, इंटरनल डिस्प्लेसमेंट हुआ है, वो अपने ही देश से डिस्प्लेस हो गए, यानी कि एक राज्य से दूसरे राज्य में चले गए।
तो यानी कि लोगों को फोर्स किया जाता है कि वो अपना घर छोड़ दे और कहीं और चले जाएं। अब हम बात करते हैं factors of displacement. So millions of people are uprooted from their homes or places of habitual residence each year in the context of conflict. Conflict की वजह से लोग डिस्प्लेस हो जाते हैं। कॉन्फ्लिक्ट कैसा भी हो सकता है, धर्म के नाम से हो सकता है, जाति के नाम से हो सकता है, रेस के नाम से हो सकता है। वॉयलेंस होता है, डेवलपमेंट प्रोजेक्ट की वजह से लोग डिस्प्लेस हो जाते हैं, डिजास्टर आ जाता है, फॉर एग्जांपल वोल्केनो, अर्थक्वेक्स, कुछ भी आ सकता है। क्लाइमेट चेंज होता है, उसकी वजह से लोग डिस्प्लेस हो जाते हैं। So remain displaced within their country's border. तो ये हैं फैक्टर्स जो रिस्पॉन्सिबल है डिस्प्लेसमेंट के लिए। अब हम बात करते हैं environmental and development induced displacement की। environment कैसे रिस्पॉन्सिबल है लोगों की डिस्प्लेसमेंट करने में। आपको पता है कि हर एक देश की तमन्ना होती है कि वो डेवलप हो, उसकी इकोनॉमिक ग्रोथ फास्ट हो, रैपिड ग्रोथ हो। In order to achieve rapid economic growth, India has invested in industrial projects, dams, roads, mines, power plants, new cities, which have been made possible only through the massive acquisition of land. हमने बहुत सारी धरती, बहुत सारी ज़मीन एक्वायर की है सिटीज़ बनाने के लिए, जिसकी वजह से क्या हुआ, बहुत सारे लोग जो थे वो डिस्प्लेस हो गए थे। ये एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ा था डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स का। जैसे भी हम किसी चीज़ को डेवलप करने की कोशिश करते हैं, इकोनॉमिक ग्रोथ के पीछे भागते हैं, तो उसके कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट भी होते हैं, जैसे कि लोगों का डिस्प्लेस हो जाना, सब्सिक्वेंट डिस्प्लेसमेंट ऑफ पीपल। अब हम बात करते हैं कि हमें क्या करना होगा कि आज तक जो लोग डिस्प्लेस हुए हैं उनकी कंडीशन कैसी है, सोशो इकोनॉमिक कंडीशन उनकी कैसी है। तो इसके लिए एक पॉलिसी फ्रेमवर्क होना चाहिए। So India needs to formulate a migration centric policy, strategies and institutional mechanism in order to ensure inclusive growth. सभी की ग्रोथ होनी चाहिए and development and reduce the distress induced migration, यानी कि डिस्ट्रेस इंड्यूस्ड माइग्रेशन जो होती है उसे कम करना होगा और सबकी इंक्लूसिव ग्रोथ होनी चाहिए, सबकी अच्छे से डेवलपमेंट होनी चाहिए। और जो लोग डिस्प्लेस हुए हैं उनको हमें जस्टिस भी देना होगा, प्रोवाइडिंग जस्टिस, क्योंकि वो डिस्प्लेस होने के बाद कई सारी दिक्कतें उनके सामने आती हैं, जैसे कि इनएडिक्वेट हाउसिंग, लो पेड, उन्हें वेजेस अच्छे से नहीं मिलते, इनसिक्योर और hazardous work, extreme vulnerability of women and children to trafficking and sex exploitation, ये सारी चीज़ें उन्हें फेस करनी पड़ती है डिस्प्लेसमेंट के बाद। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, कल मिलेंगे। Thank you.